Hi guys and welcome back to the channel Deepak Yadav Education. Welcome to the daily current affairs discussion. तो गाइस आज की तारीख से जितने भी मोस्ट इंपॉर्टेंट Current Affairs बनेंगे उन सभी Current Affairs को हम यहाँ पर डिटेल में डिस्कस करेंगे। ये वीडियो यूपीएससी और स्टेट पीएससी के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट होता है। तो चलो शुभारंभ करते हैं, बट उससे पहले अगर आप लोग को इस लेक्चर का पीडीएफ चाहिए तो क्या करना है, नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में Pdf link के नाम से एक लिंक दिया गया है, उस लिंक के थ्रू आप मेरे टेलीग्राम चैनल तक पहुंच जाओगे। अदरवाइज इस तरीके से आपको ये टेलीग्राम चैनल नहीं मिलता है तो आप लोगों को एक सिंपल सा काम करना है, डायरेक्टली टेलीग्राम ऐप को डाउनलोड करना, सर्च बॉक्स में टाइप करना Deepak Yadav Education, आपको ये मेरा चैनल मिल जाएगा। यहाँ से जाकर आप लोग डेली बेसिस पर इस लेक्चर के पीडीएफ को डाउनलोड कर पाओगे। साथ ही साथ अगर आप मुझसे पर्सनली कनेक्ट करना चाहते हो तो इंस्टाग्राम पर भी जा सकते हो, और अगेन आपको Deepak Yadav Education ही टाइप करना है, आपको ये प्रोफाइल मिलेगा। यहाँ पर कनेक्ट कर कर आप लोग अपनी क्वेरीज को मेरे साथ में डिस्कस कर सकते हो। तो स्टार्ट करेंगे डिस्कशन को, लेकिन उससे पहले आप सभी लोगों के लिए एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन। डेली बेसिस पर इस चैनल पर दो वीडियोस अपलोड होते हैं। मॉर्निंग में सात बजे आपको The Hindu न्यूज़पेपर का वीडियो मिल जाता है। वो केवल The Hindu न्यूज़पेपर का नहीं है, वहाँ पे the Hindu plus Indian Express दोनों को कंपाइल करके डिस्कशन किया जाता है। सारे editorial, important articles, explainer section, text and context सभी चीज़ यहाँ पे कवर की जाती है। और अगर कोई article the Hindu, Indian Express के बाहर किसी और न्यूज़पेपर में, फॉर एग्जांपल लाइव मिंट के अंदर है, डाउन टू अर्थ के अंदर में है, वहाँ पे कुछ इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स या एडिटोरियल्स हैं तो उनको भी सुबह वाले वीडियो के अंदर कवर कर लिया जाता है। तो आप लोग मेक श्योर करना कि सुबह सात बजे रेडी हो जाना, आपको वो वीडियो The Hindu का मिल जाएगा। आप उसको डेली बेसिस पर फॉलो करिए। आप अगर न्यूज़पेपर पढ़ते भी हैं तो लगभग 90 मिनट्स लग जाते हैं, डेढ़ घंटा लग जाता है। लेकिन आप लोगों से मैं यही कहूँगा कि आप लोग सुबह वाले वीडियो पर अपने इस टाइम को इन्वेस्ट कर सकते हो। बाकी पूरे दिन आपको Current Affairs से संबंधित कुछ नहीं पढ़ना, वो आपको बहुत हेल्प करेगा। सारे इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स आपको कवर करवा दिए जाते हैं। फिर शाम को हम लोग क्या करते हैं, अपने MCQs की प्रैक्टिस, जो कि आप लोगों को इस वीडियो के अंदर नजर आने वाला है। तो जो शाम का वीडियो है यह है Current Affairs थ्रू MCQs। यहाँ पे Current Affairs के आर्टिकल्स भी देखेंगे, प्लस यहाँ पे मैं आपको बताऊंगा कि prelims के अंदर कैसे MCQs बन सकते हैं। तो आपको prelims के लिए ये वीडियो मेंटली प्रिपेयर करेगा। उससे भी इंपॉर्टेंट बात यह है कि जितने भी MCQs आप लोगों को इस पर्टिकुलर वीडियो में देखने को मिलेंगे वो सब के सब यूपीएससी prelims पैटर्न बेस्ड होंगे, यानी कि कोई ऐसा आसान वगैरह नहीं होगा। आप जैसे यूपीएससी MCQs पूछता है बिल्कुल उसी प्रकार का पैटर्न आपको देखने को मिलेगा। थोड़े ट्रिकी सी क्वेश्चन मिलेंगे ताकि आप लोग मेंटली MCQs के लिए प्रिपेयर हो सको। चलो फिर बिना टाइम वेस्ट करे स्टार्ट करते हैं। यह है आज का सबसे पहला क्वेश्चन। देखो आपको करना क्या है, मैं क्वेश्चन रीड करूंगा, समझाऊंगा, उसके बाद आपको ऑनेस्टली वीडियो को पॉज करना है। अगर आप लोगों को इस क्वेश्चन का आंसर आता है तो नीचे comment सेक्शन में लिख देना ऑनेस्टली।
और अगर नहीं आता है तो कोई बात नहीं है, फिर लास्ट में आप लोग देखना कि आपने कितने क्वेश्चन आज के इस वीडियो से सही किए हैं, ठीक है ना। तो इससे आपको बहुत हेल्प मिलेगी। अगर आप बिल्कुल भी नहीं सही कर पा रहे हो तो डेफिनेटली यहाँ पे आपको बहुत सारी चीज़ें जानने को मिलेंगी। साथ ही साथ में आप डेली बेसिस पर प्रैक्टिस कर सकोगे, क्योंकि practice makes a man perfect. आप prelims के लिए तैयार हो पाओगे। उससे भी इंपॉर्टेंट बात यार, अगर prelims में लिए आप कह सकते हो ये एमसीक्यू सॉल्व नहीं हो पा रहे हैं तो डीमोटिवेट होने की ज़रूरत नहीं है। धीरे धीरे यहाँ पर चीज़ें सॉल्व होने लगेंगी, धीरे धीरे आप लोग चीज़ों को समझने लगोगे। सुबह का वीडियो देखो, शाम के एमसीक्यूज कवर करो, आपके मोस्टली करंट अफेयर यहाँ से प्रिपेयर हो जाने वाले हैं। तो पहला जो क्वेश्चन है ये बात करता है एस्टेरॉइड्स के बारे में। एस्टेरॉइड्स के बारे में बहुत बार हमने चर्चा करी है। मैंने आपको एस्टेरॉइड्स के बारे में पढ़ाया है, मीटियोर के बारे में पढ़ाया है, मीटियोराइट के बारे में पढ़ाया है। अगर फिर भी नहीं पता है, कोई फ्रेशर्स हैं तो भी कोई परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, सभी कुछ मैं इस आर्टिकल के अंदर कवर करूंगा। तो यहाँ पे तीन स्टेटमेंट दिए गए हैं। सर बताना यह है कि किसमें से कौन सा स्टेटमेंट इनकरेक्ट है, ठीक है। ये आपको क्वेश्चन बहुत अच्छे से पढ़ना है। यहाँ पे ट्रिक खेली जाती है, हम लोग डायरेक्टली करेक्ट पढ़ लेते हैं, लेकिन यहाँ पे इनकरेक्ट पूछा गया है। सबसे पहला स्टेटमेंट, जो एस्टेरॉइड्स होते हैं ये रॉकी ऑब्जेक्ट्स हैं जो कि प्लैनेट से छोटे होते हैं और सन के आसपास ऑर्बिट करते हैं। ये तो हो गया सर पहला स्टेटमेंट। दूसरा स्टेटमेंट, जो एस्टेरॉइड्स होते हैं ये बेसिकली बने हैं प्लैनेट के बाद में। पहले प्लैनेट बने, फिर सोलर सिस्टम के अंदर जो दूसरे ऑब्जेक्ट्स हैं फिर बने, फिर उनके मिलियन ईयर्स बाद जाके एस्टेरॉइड बने। क्या ये स्टेटमेंट सही है? फिर तीसरे स्टेटमेंट को देखते हैं। तीसरा स्टेटमेंट ये बोलता है ओसिरिस रेक्स मिशन जो है ये बेसिकली यूरोपियन स्पेस एजेंसी का पहला मिशन है जो कि यहाँ पे अंतरिक्ष में जाएगा और एक एस्टेरॉइड से सैंपल कलेक्ट कर कर लेकर आएगा। तो ये तो तीन स्टेटमेंट्स आपको देखने को मिल जाते हैं। नीचे ऑप्शन दिए गए कौन सा स्टेटमेंट इनकरेक्ट है, इन तीनों में से कौन सा स्टेटमेंट गलत है। Option A one and two, option B one only, option C one and three या फिर ऑप्शन डी टू एंड थ्री। चलो अब आप लोग कोशिश करना कि इस क्वेश्चन के आंसर को दे सको। अच्छा, ये क्वेश्चन कवर क्यों किया गया, रीजन क्या है? तो साइंस टेक डेली का आर्टिकल है, ठीक है ना। तो साइंस के पर्सपेक्टिव से एक अच्छा एमसीक्यू आपका तैयार होगा। यहाँ पे क्या हुआ है कि हम लोग यहाँ पे क्या कर रहे थे, एक मिशन कंडक्ट कर रहे थे, कौन सा वाला, ओसिरिस रेक्स मिशन, ठीक है ना। तो यहाँ पे ओसिरिस मैक्स रेक्स मिशन को अपने एस्टेरॉइड तक भेजा गया और जैसा साइंटिस्ट एक्सपेक्ट कर रहे थे कि भाई ऐसा कुछ मिलने वाला है, वैसा तो कुछ हुआ नहीं, यानी एक्सपेक्टेशन से चीज़ें काफ़ी हद तक बेकार निकली हैं। तो वो एस्टेरॉइड कौन सा था, वो था बेनू एस्टेरॉइड, ध्यान रखना। तो Osiris Rex mission Bennu asteroid पर भेजा गया था। अब आपको यहाँ पे क्वेश्चन का आंसर एक जगह तो मिल ही गया होगा, नहीं मिला तो कोई बात नहीं, आगे मैं आपको समझाता हूँ। आपने इतना यहाँ पे समझ लिया। चलो इस क्वेश्चन के आंसर को डिकोड करते हैं। अब यहाँ पे थोड़ा अच्छे से समझने की कोशिश करना। सबसे पहली चीज़ यहाँ पर स्टेटमेंट क्या दिया गया है, अगर आप लोग तीनों स्टेटमेंट को देखोगे तो इसमें से दो इनकरेक्ट स्टेटमेंट है, दो गलत स्टेटमेंट्स हैं। कौन कौन से, सेकंड और थर्ड, ये गलत स्टेटमेंट है। पहला स्टेटमेंट क्या बोलता है, इसको समझते हैं।
एस्टेरॉइड्स बेसिकली रॉकी ऑब्जेक्ट हैं, बिल्कुल सही बात है। प्लैनेट से छोटे होते हैं, ये भी सही बात है, और सन के आसपास ऑर्बिट करते रहते हैं, ये भी सही बात है। अगर हम लोग एस्टेरॉइड्स के बारे में पढ़े तो एक्सप्लेनेशन को देखते हैं। एस्टेरॉइड्स यहाँ पे रॉकी ऑब्जेक्ट्स होते हैं जो कि सन के आसपास ऑर्बिट करते हैं और प्लैनेट से छोटे होते हैं, और इसी वजह से एस्टेरॉइड को माइनर प्लैनेट बोला जाता है। आपको मैंने कई बार पढ़ाया है, चाहो तो टेलीग्राम पर जाके सर्च करना माइनर प्लैनेट, आपको यहाँ पे एस्टेरॉइड के बारे में जानने को मिल जाएगा, ठीक है ना। तो पहला स्टेटमेंट तो बिल्कुल सही है, तो ये तो यहाँ पे होगा ही नहीं क्योंकि ये सही है। यहाँ पे पूछा गया गलत स्टेटमेंट कौन सा है। दूसरा स्टेटमेंट बोलता है कि एस्टेरॉइड्स बना है प्लैनेट बनने के कई मिलियन ईयर्स ऑफ बाद, या फिर सोलर सिस्टम के अंदर जो भी ऑब्जेक्ट्स बने हैं उनके बनने के कई साल बाद यहाँ पे एस्टेरॉइड बना है। क्या ऐसी बात है? तो इसको भी देखते हैं। चलो दूसरा स्टेटमेंट अगर हम लोग देखें तो साइंटिस्ट जो है लगातार एस्टेरॉइड्स को स्टडी करते रहते हैं। अभी हम लोग बेनू स्टडी, बेनू एस्टेरॉइड पर गए थे, वहां पे भी स्टडी करने के लिए गए थे। तो स्टडी क्यों की जा रही है? ताकि हम लोग प्लैनेट्स के इतिहास को जान सकें। आपने कई बार सुना होगा एस्टेरॉइड्स की स्टडी की जा रही है ताकि हम लोग प्लैनेट्स के इतिहास को जान सकें, सोलर सिस्टम कैसे बना उसको जान सकें। अब इन चीज़ों को हम लोग जान सकेंगे कैसे? तो ऑब्वियस ही बात है, आप यहाँ पे एक लॉजिक लगा सकते हो। अब प्लैनेट बना है, प्लैनेट के मिलियन ऑफ ईयर्स एगो बाद जो एस्टेरॉइड है वो अगर बना होगा तो हम तो स्टडी कर नहीं पाएंगे ना कैसे प्लैनेट बना है, क्योंकि प्लैनेट के कई सालों बाद यहाँ पे एस्टेरॉइड मिला। ये चीज़ यहाँ पे स्टेटमेंट के अंदर बताई गई है, तो ये एक इनकरेक्ट सा स्टेटमेंट है। अगर हम लोग सही ऑप्शन की बात करें, इसका सही आंसर क्या होगा? तो आप लोग ये देखोगे, देखो जो एस्टेरॉइड होता है ना वो हमारे प्लैनेट के साथ नहीं बना है, तो ये आपको देखने को मिलेगा। बोला गया कि एस्टेरॉइड्स जो है वो साथ में ही बने हैं, जहां पे मतलब जो सोलर सिस्टम के अंदर जितने भी ऑब्जेक्ट्स हैं, जैसे जैसे वो सोलर सिस्टम के अंदर ऑब्जेक्ट्स बनते रहे उनके साथ ही साथ में एस्टेरॉइड्स यहाँ पे बनते रहे हैं। अब साथ में बने होंगे तभी तो हम लोग प्लैनेट के हिस्ट्री को जान सकेंगे कि प्लैनेट कैसे बना है, ठीक है। अब प्लैनेट के कई मिलियन ऑफ ईयर्स अगो बाद यहाँ पे अगर एस्टेरॉइड बना होगा तो हम प्लैनेट की स्टडी भी नहीं कर पाएंगे। तो आपको ये दूसरा स्टेटमेंट जो है वो भी देखने को मिलेगा, वो है इनकरेक्ट, ठीक है ना। तो दूसरा स्टेटमेंट हो गया है गलत। तो इस ऑप्शन में आपको ये वाला, ये वाला, यहाँ पे आपके इनमें से दो आंसर्स हो सकते थे, लेकिन यहाँ पे पहला करेक्ट हो चुका है तो ये तो नहीं है, ये आपको डी वाला आंसर देखने को मिल जाएगा, ठीक है ना। अभी रुक जाओ, अभी थर्ड वाले स्टेटमेंट को भी थोड़ा सा हम डिकोड करते हैं। यहाँ पे क्या चर्चा की जा रही है, ओसिरिस रेक्स मिशन। ये एक यूरोपियन स्पेस एजेंसी का पहला मिशन है to return sample from an asteroid. आपको इसी पर्टिकुलर आर्टिकल में दिख गया होगा ये ओसिरिस रेक्स मिशन। ये पहली बात देखो सारी चीजें सही हैं, ये फर्स्ट मिशन है बिल्कुल एस्टेरॉइड पर भेजा गया कि वहां से हम लोग सैंपल लेकर आ सकें, लेकिन ये मिशन यूरोपियन स्पेस एजेंसी का नहीं है, ये मिशन है नासा का, ठीक है ना। तो आपको ध्यान रखना है। तो Osiris Rex mission basically NASA का पहला मिशन है जो कि यहाँ पे एस्टेरॉइड बेनू पर गया और वहाँ से यहाँ पे सैंपल लेकर आने के बारे में चर्चा करता है। तो आपको ये जो थर्ड वाला स्टेटमेंट है ये भी इनकरेक्ट देखने को मिलेगा। That is why यहाँ पे जो इसका करेक्ट आंसर हो जाता है वो होता है डी, कि सेकंड और थर्ड यहाँ पे इनकरेक्ट है, ठीक है ना। I hope आप लोगों ने अब इसको अच्छे से समझ लिया होगा। तो क्वेश्चन का आप लेवल देख सकते हो, एक हायर लेवल का क्वेश्चन आपको मिलता है जैसा यहाँ पर यूपीएससी पूछता है, ठीक है। तो एक एडवांस लेवल पर आपकी तैयारी हो जाती है। आप लोग यहाँ पे पहले से ही तैयार रहोगे, अगर इस प्रकार से क्वेश्चन सॉल्व कर लोगे तो काफ़ी हद तक हेल्प मिलेगी आपको prelims के अंदर, क्योंकि रोज़ाना नई चीज़ें मिल रही हैं। हम लोग पिछले तीन चार दिनों से ये वीडियो कर रहे हैं, खासकर MCQs वाला, रोज़ाना बहुत कुछ नया जानने को मिला है, रोज़ाना हर एक तरीके से नए नए तरीके से क्वेश्चन सॉल्व कर रहे हैं। तो अब ये तो हमने अपना एमसीक्यू को सॉल्व कर लिया। अब बात करते हैं करंट अफेयर की, आखिरकार चर्चा में ये इनफैक्ट चीज़ें हैं क्या। तो देखो, नासा ने खुद यहाँ पे ट्वीट पर, नासा का ऑफिशियल ट्वीट है नासा 360 का, इन्होंने मेंशन किया ओसिरिस रेक्स मिशन जो है, ये जो ओसिरिस रेक्स मिशन है ये बेनू एस्टेरॉइड पर गया और वहाँ से मतलब हम लोग सैंपल जब कलेक्ट कर रहे हैं तो जैसा हम लोगों ने सोचा था, एक्सपेक्टेशन था कि एस्टेरॉइड ऐसा होगा, वैसा नहीं है। उसकी जो मतलब आप कह सकते हो जो एरिया है वो थोड़ा सा लूज सा है, ऐसे लग रहा है प्लास्टिक की बॉल की तरह है, कुछ इस प्रकार की चीज़ें यहाँ पर देखने को मिली हैं, इसी वजह से ये चर्चा में था, ठीक है। अब मैं आपको थोड़ा सा बैकग्राउंड इन्फॉर्मेशन बता देता हूँ, ठीक है ना। ऑब्वियसली बात है आपके आगे के लिए तैयारी हो जाएगी, कोई क्वेश्चन आता है तो। एस्टेरॉइड्स क्या होते हैं पहले हम लोग इसको समझ लेते हैं, यहाँ से भी क्वेश्चन बन सकते हैं। तो एस्टेरॉइड्स की बात करें तो एस्टेरॉइड्स यहाँ पे वाकई में रॉकी ऑब्जेक्ट होता है, ठीक है। यहाँ पे आप कह सकते हो बड़े-बड़े चट्टान के टुकड़े, रॉकी पार्टिकल्स, कंकड़ के टुकड़े आपको देखने को मिलेंगे जो कि सन के आसपास ऑर्बिट करते हैं और प्लैनेट से छोटे होते हैं, ठीक है ना। इसी वजह से इसको हम लोग माइनर प्लैनेट बोलते हैं। नासा के अकॉर्डिंग बात करें तो कुछ एस्टेरॉइड्स है जिसको हम लोग काउंट कर चुके हैं, लेकिन बहुत सारे एस्टेरॉइड्स ऐसे हैं जिनका कोई पता ही नहीं है अभी हमें, उसके ऊपर डायरेक्टली रिसर्चेस यहाँ पर जारी हैं। अब एक और इंपॉर्टेंट बात, जब भी एस्टेरॉइड्स की बात आती है तो एस्टेरॉइड्स को हम लोग तीन क्लासेस के अंदर कैटेगराइज करते हैं। सबसे पहला क्लास आता है फर्स्ट ग्रुप। फर्स्ट ग्रुप के अंदर जो एस्टेरॉइड होता है वो एस्टेरॉइड बेल्ट के अंदर पाया जाता है। तो अब सर एस्टेरॉइड बेल्ट कौन सी होती है, तो इस पिक्चर में देखो, जब आप लोग सोलर सिस्टम को देखते हो तो आपको छोटे-छोटे ये रॉकी पार्टिकल सब जगह पर देखने को मिलेंगे। लेकिन जब आप लोग ये पर्टिकुलर रीजन देखोगे, कौन सा वाला, मार्स इधर है और इधर जुपिटर है, ठीक है, मार्स ये रहा, जुपिटर ये रहा। तो मार्स और जुपिटर के बीच में आपको ये पत्थरों की एक बेल्ट दिख रही होगी, इसी को हम लोग बोलते हैं एस्टेरॉइड बेल्ट। तो एस्टेरॉइड के बेसिकली तीन क्लासिफिकेशन है, एक तो एस्टेरॉइड बेल्ट हो गई, इसके अंदर बहुत सारे एस्टेरॉइड्स पाए जाते हैं, ठीक है। जो सेकंड ग्रुप होता है वो होता है ट्रोजन्स। ट्रोजन्स बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको लेकर एसएससी के अंदर क्वेश्चन पूछा गया था। ट्रोजन्स की जब हम लोग बात करते हैं तो आप इसे देखो, ये भी अगेन सोलर सिस्टम का हमारा पूरा पिक्चर है।
तो अभी ये जो हमने डिस्कस किया था मार्स और जुपिटर, मार्स और जुपिटर के बीच में जो बेल्ट है ये कहलाती है एस्टेरॉइड बेल्ट। लेकिन ट्रोजन्स क्या होते हैं? ट्रोजन्स बेसिकली जुपिटर वाले ऑर्बिट के ऊपर ही यहाँ पर जो आपको रॉकी पार्टिकल्स देखने को मिलते हैं, इन्हीं को हम लोग ट्रोजन्स के नाम से जानते हैं। ये भी यहाँ पर एस्टेरॉइड के ग्रुप के अंदर ही आता है। तो बिल्कुल सिमिलर चीज़ें यहाँ तो हैं ही, साथ ही साथ में जुपिटर के खुद के ऑर्बिट के ऊपर आपको आसपास देखने को मिल जाते हैं, यही बेसिकली ट्रोजन एस्टेरॉइड कहलाते हैं। तो एस्टेरॉइड बेल्ट और ट्रोजन एस्टेरॉइड में डिफरेंस है, आपको ध्यान रखना है। तो अब जैसा मैंने आपको बताया कि इसको तीन क्लासेस में बांटा गया है, पहला क्लास और दूसरा क्लास दोनों कवर हो गया। सर तीसरा क्लास कौन सा होता है? तीसरा क्लास होता है नियर अर्थ एस्टेरॉइड। इसमें ज़्यादा पढ़ने की जरूरत नहीं है, नाम से ही पता चल रहा है, जो कि पृथ्वी के पास में देखने को मिलता है वो नियर अर्थ एस्टेरॉइड है। और ये बहुत ही ज़्यादा खतरनाक होता है। कभी-कभी हम इसको पोटेंशियल हैजार्डस एस्टेरॉइड के नाम से भी जानते हैं, क्योंकि ये पृथ्वी से टकरा सकता है और बहुत ज़्यादा नुकसान कर सकता है, ठीक है ना। तो लगभग यहाँ पे बोला गया दस हज़ार से ज़्यादा कुछ ऐसे एस्टेरॉइड्स आपको देखने को मिल जाएंगे, है ना, जिसमें से यहाँ पर चौदह सौ से ज़्यादा कुछ ऐसे एस्टेरॉइड्स हैं जो कि पोटेंशियल हैजार्डस एस्टेरॉइड हैं, जो कि अर्थ के लिए अपने आप में बहुत बड़ा खतरा है, ठीक है। तो I hope आप लोगों ने यहाँ पर इसको भी समझ लिया। तो एस्टेरॉइड के ये तीन क्लासेस आपको देखने को मिलते हैं। बाकी क्या यूपीएससी ने कोई इस प्रकार सा क्वेश्चन पूछा है? देखो 1995 में एक क्वेश्चन पूछा गया था, बहुत पुराना। अब बहुत सिंपल सा क्वेश्चन था। अब ऐसे सिंपल से क्वेश्चन आने बंद हो चुके हैं, ये आपको ही पता है। अब थोड़े से घुमा फिरा के आते हैं, ट्रिकी बेस्ड क्वेश्चन आते हैं, जैसा अभी हमने डिस्कस किया। अब हम लोग बात करते हैं, क्वेश्चन ये था अ मीटियोर। मीटियोर क्या होता है ये यहाँ पर इस क्वेश्चन के अंदर पूछा गया। चलो इस क्वेश्चन को अभी हम सॉल्व करेंगे, लेकिन उससे पहले मैं आपको बता देता हूँ मीटियोर क्या होता है और मीटियोर और एस्टेरॉइड में क्या डिफरेंस होता है। एस्टेरॉइड तो आप लोगों ने अभी सीख लिया क्या होता है, बड़े से मतलब रॉक का एक पीस होता है, हमारे अंतरिक्ष के अंदर बड़ी सी चट्टान का एक पीस है जो कि घूम रहा है, वो आपने पता है एस्टेरॉइड हो गया। जब हम लोग बात करते हैं मीटियोर की, तो मीटियोर भी एक रॉकी पार्टिकल है, ठीक है ना। ध्यान रखना, एस्टेरॉइड अगर बड़ा है तो एस्टेरॉइड में से टूट कर एक छोटा हिस्सा जो है वो यहाँ पर मीटियोरॉइड कहलाता है, ठीक है ना। वो क्या कहलाता है? मीटियोरॉइड कहलाता है। तो अभी आप कहोगे सर अभी आप मीटियोर मीटियोर कह रहे थे, अब मीटियोरॉइड क्यों कह रहे हो? तो इसको समझते हैं। देखो यहाँ पर तीन टर्म आती हैं जिसमें हमेशा लोगों को कंफ्यूजन रहता है। एक होता है मीटियोरॉइड और एक होता है मीटियोर और एक होता है मीटियोराइट। अच्छा, इन तीनों में क्या डिफरेंस है? बहुत ही सिंपल सा डिफरेंस है। सिंपल सा डिफरेंस ये है कि देखो ये चट्टान, ये रॉक, रॉकी पार्टिकल एक ही है। इन तीनों की जैसे जैसे पोजीशन चेंज हो रही है ना, तो पोजीशन चेंज होने के साथ साथ नाम भी चेंज हो रहा है। सबसे पहली चीज आप देखोगे, अगर ये जो रॉकी पार्टिकल है छोटा सा, ये हमारे अंतरिक्ष के अंदर है तो इसको हम लोग मीटियोरॉइड बोलते हैं, लास्ट में आर ओ I D लगाए। और ये जब गिरना चालू होगा, हमारे पृथ्वी के इधर गिरना चालू होगा और हमारे पृथ्वी के एटमॉस्फेयर में एंटर कर जाएगा। जैसे ये एटमॉस्फेयर में एंटर किया तो इसका नाम बदल जाता है, ये रॉइड से योर हो जाता है, यानी कि मीटियोरॉइड से मीटियोर हो गया।
फिर उसके बाद ये गिरते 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 कहीं पर अर्थ पे तो गिरा, पृथ्वी पर गिर के ये थम गया एक जगह पर। अब यहाँ पे गिर चुका है तो ये मीटियोरॉइड कहलाता है, ठीक है ना। तो यहाँ पे इसका नाम बाद में चेंज होता है, ये राइट कहलाता है। तो ये तीनों डिफरेंस आपको देखने को मिलते हैं। चीज़ एक ही है, बस जैसे जैसे पोजीशन चेंज हो रही है उसके हिसाब से इसका नाम भी चेंज हो रहा है। बस इतनी सी बात आपको ध्यान रखनी है। अब आप देखो 1995 के अंदर एक क्वेश्चन पूछा गया था, सिंपल सा क्वेश्चन था, इसको यहाँ पे सॉल्व किया जा सकता था। सबसे पहली चीज, मीटियोर क्या है? पहला statement a rapid moving star. दूसरा statement, a piece of matter which has entered the earth's atmosphere from the outer space. Third statement, part of constellation, या फिर fourth statement, a comet without a tail. अब आप लोग समझ गए होंगे क्या आंसर है इसका। इसका सिंपल सा आंसर बी हो गया, क्योंकि मीटियोर एक पीस ऑफ मैटर है जो कि अर्थ के एटमॉस्फेयर में एंटर कर चुका है और स्पेस से निकल कर आया है, अंतरिक्ष से हमारी पृथ्वी के वातावरण के अंदर एंटर कर चुका, वो बेसिकली मीटियोर कहलाता है। तो answer B is the correct one. Clear हुआ? तो I hope आप लोगों ने यहाँ पे बहुत कुछ यहाँ पे समझ लिया है। बाकी अब एक क्वेश्चन होगा, सर एस्टेरॉइड और मीटियोरॉइड्स के बीच में क्या डिफरेंस होता है? देखो एस्टेरॉइड जो है बड़ा पीस होता है रॉक का, और जो मीटियोरॉइड्स होते हैं ये ब्रोकन पीस होते हैं एस्टेरॉइड्स के, यानी कि छोटा पीस होता है। एस्टेरॉइड बड़े साइज का होता है, मीटियोर्स आपको छोटे साइज का देखने को मिलेगा। बाकी दो, बने हुए दोनों सेम होते हैं, रॉक मेटल से बने हुए होते हैं, ठीक है ना। तो बाकी बनावटी के अंदर कोई भी डिफरेंस नहीं है। तो कितना कुछ जानने को मिला है इस पर्टिकुलर आर्टिकल से। आर्टिकल में एमसीक्यू की प्रैक्टिस भी कर ली, करंट अफेयर भी पढ़ लिया, बैकग्राउंड पोर्शन भी पढ़ लिया। अगर मज़ा आ गया है तो फटाफट वीडियो पे जो लाइक का बटन है उसको दबा देना। हमेशा टारगेट रहता है टू के प्लस लाइक का। कल तो आप लोगों ने बहुत अच्छा रिस्पॉन्स दिया था। वैसे जब से एमसीक्यूज स्टार्ट किए गए हैं तब से बहुत अच्छा रिस्पॉन्स आया है आप सभी लोगों का। बहुत सारे comment आए हैं कि सर इसको कंटिन्यू करना, इंस्टाग्राम पे मैसेजेस आए सर इसको कंटिन्यू रखना, हर जगह पर मैसेजेस आए। तो यहाँ पे मैं कोशिश करूँगा कि इसको लगातार कंटिन्यू रखा जाए और आपको इसी प्रकार से हेल्प मिलती रहे। आगे आते हैं अगले एमसीक्यू की तरफ। नेक्स्ट एक इंपॉर्टेंट एमसीक्यू है, रिसेंटली चर्चा में था और द हिंदू के अंदर मैंने इसको कवर भी किया है। अगर आप लोग द हिंदू का वीडियो फॉलो कर रहे हो तो बहुत डिटेल से मैंने आपको ड्रैगन फ्रूट के बारे में पढ़ाया था। अब ये चर्चा में इसलिए था क्योंकि केंद्र सरकार ने ड्रैगन फ्रूट के कल्टीवेशन को प्रमोट करने के बारे में चर्चा की है। ड्रैगन फ्रूट को ज़्यादा से ज़्यादा उगाया जाएगा हमारे देश में, इस वजह से ये एक बहुत बड़ी न्यूज़ बनी। अब ड्रैगन फ्रूट के रिस्पेक्ट में आपसे एक क्वेश्चन पूछा गया है, थोड़ा सा टिपिकल क्वेश्चन होगा, इसमें थोड़ी सी यहाँ पर अलग से एक थिंकिंग लेवल चाहिए होगी, तो यहाँ पे हम लोग उसको क्लियर करेंगे, don't worry. अब देखो, सबसे पहले यहाँ पे स्टेटमेंट दिया गया है ड्रैगन फ्रूट को लेकर कि ड्रैगन फ्रूट एंडेमिक है to the South East Asia, मतलब कि सिर्फ और सिर्फ साउथ ईस्ट एशिया के अंदर ही पाया जाता है, बाकी कहीं नहीं पाया जाता है। दूसरा statement, जो ड्रैगन फ्रूट है ये ग्रो होता है रीजन्स के अंदर जहाँ पे जो बारिश होती है वो मतलब आप कह सकते हो हल्की से बहुत तेज होती है। मतलब ड्रैगन फ्रूट उस रीजन के अंदर पाया जाता है, उस रीजन के अंदर ग्रो करता है बेसिकली जहाँ पे बारिश बहुत हाई होती है, मॉडरेट से एक हाई लेवल की होती है। तीसरा स्टेटमेंट यहाँ पे बोलता है ये जो ड्रैगन फ्रूट का जो फ्लावर है ये बेसिकली हर्माफ्रोडाइट है। हर्माफ्रोडाइट क्या होता है आगे मैं आपको समझाऊंगा, यहीं पे हम लोग इस क्वेश्चन को छोड़ देते हैं, लेकिन एक नई टर्म जानने को मिलेगी, कुछ पॉसिबल क्वेश्चन आता है तो डेफिनेटली सॉल्व कर पाएंगे। तो यहाँ पे ड्रैगन फ्रूट का जो फ्लावर है वो आपको हर्माफ्रोडाइट देखने को मिलेगा। इसमें यहाँ पे किसी भी पॉलिनेटर की जरूरत नहीं होती है। तो इसको समझेंगे, अगर आपको ये क्वेश्चन का आंसर पता है तो आप लोग डेफिनेटली इस क्वेश्चन के आंसर को लगा सकते हो। फिलहाल नीचे स्टेटमेंट्स आपको दिए गए हैं, सॉरी ऑप्शंस दिए गए हैं कि इन तीनों में से करेक्ट आंसर कौन सा हो सकता है। A one and two only, B two and three only, C one two and three, या फिर डी इनमें से कोई नहीं। चलो आप डिस्कस करते हैं। इसका करेक्ट आंसर हो जाता है डी, इनमें से कोई भी नहीं। तो यहाँ पे पूछा गया था कि भैया बताओ करेक्ट स्टेटमेंट क्या है, करेक्ट आंसर क्या है। ड्रैगन फ्रूट को ये तीनों स्टेटमेंट मैच करते हैं या नहीं करते हैं, तो तीनों में से कोई सा भी स्टेटमेंट मैच नहीं करता है। अब इसके बारे में डिस्कशन करते हैं। आप लोग चाहो तो ड्रैगन फ्रूट के बारे में आप लोगों को मैंने पीडीएफ के अंदर इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करवाई थी, आपको याद आ रहा होगा, ठीक है ना। कुछ ही दिन पहले मैंने आपको इसके बारे में पढ़ाया है। चलो आप ड्रैगन फ्रूट के बारे में कुछ इन्फॉर्मेशन को कवर करते हैं और इस आंसर को डिकोड करते हैं। सबसे पहली चीज, ड्रैगन फ्रूट को हम लोग पिताहिया के नाम से भी जानते हैं या फिर और भी अलग अलग नाम से जाना जाता है। जैसे कि मैंने आपको बताया पिताया या पिताहिया के नाम से भी जाना जाता है यह ड्रैगन फ्रूट। इस प्रकार से आपको ये देखने को मिलता है, यह है ड्रैगन फ्रूट, ठीक है ना। अब देखो ड्रैगन फ्रूट जो है ना ये नेटिव है, यानी कहाँ कहाँ पे पाया जाता है, सदर्न मैक्सिको, सेंट्रल अमेरिका। जो ड्रैगन फ्रूट है इसको कल्टीवेट किया जाता है ईस्ट एशिया में, साउथ एशिया में, साउथ ईस्ट एशिया में, यूएस के अंदर, कैरिबियन, ऑस्ट्रेलिया, यहाँ सभी जगह पर ग्रो किया जाता है। लेकिन क्वेश्चन में क्या बोला गया, सिर्फ और सिर्फ साउथ ईस्ट एशिया के अंदर ग्रो किया जाता है, तो यहाँ पर ये स्टेटमेंट हो जाता है हमारा गलत, ठीक है ना। तो ड्रैगन फ्रूट को यह वाला स्टेटमेंट मैच नहीं करता है। अब दूसरा स्टेटमेंट देखते हैं। दूसरा स्टेटमेंट ये बोला गया कि भाई जो ड्रैगन फ्रूट है यह उस जगह पर उगता है जहां पे बारिश जो है हल्की से बहुत तेज होती है। तो अगर हम लोग बात करें इसका जो कल्टीवेशन है वो हर एक प्रकार की मिट्टी में किया जा सकता है, ये खुद गूगल पर अवेलेबल है। हर एक प्रकार की मिट्टी के अंदर ड्रैगन फ्रूट ग्रो हो सकता है, ठीक है ना, ये यहाँ पे बोला गया। और आप कह सकते हो जहाँ पे पानी इकट्ठा होता है वहाँ पे अच्छे से ग्रो नहीं हो सकता, ये भी बात बताई गई है। प्लस उसके बाद एक और इन्फॉर्मेशन दी गई है, जो ड्रैगन फ्रूट है ये स्पेशली यहाँ पे ग्रो करता है जो सेमिड अरिड रीजन होते हैं, थोड़े से सूखे वाले रीजन होते हैं, जो थोड़े से सूखे वाले रीजन होते हैं, बारिश की रिक्वायरमेंट है बट ज़्यादा रिक्वायरमेंट नहीं होती है, ठीक है ना। तो इस वजह से यहाँ पर आप कह सकते हो ऑप्शन बी भी जो है वो इनकरेक्ट है, क्योंकि ड्रैगन फ्रूट को एक हॉट वेदर चाहिए होता है, थोड़ी सी गर्मी चाहिए होती है और यहाँ पे बारिश का मतलब नहीं उठता है, इस वजह से दूसरा स्टेटमेंट भी हो जाता है हमारा रॉन्ग।
आगे आते हैं, तीसरे स्टेटमेंट पर आते हैं। यहाँ पे बोला जाता है तीसरा स्टेटमेंट थोड़ा सा ट्रिकी है, इसको समझने की कोशिश करते हैं। देखो जो ड्रैगन फ्रूट है इसका जो फ्लावर है वो बेसिकली क्या है, हर्माफ्रोडाइट, और इसके अंदर किसी भी पॉलिनेटर्स की रिक्वायरमेंट नहीं होती है। अब देखो कोई भी फ्लावर होता है उसमें पॉलिनेशन का प्रोसेस होता है, ठीक है ना। पॉलिनेशन क्या होता है पहले सर इसको समझना होगा, तभी आपको चीज़ें और अच्छे समझ में आएंगी। देखो पॉलिनेशन बेसिकली एक ऐसा मेथड है जहां पर क्या होता है, हम लोग जो फ्लावर होता है, यानी कि देखो एक फ्लावर होगा, फ्लावर का मेल और फीमेल पार्ट आपको देखने को मिलेगा। तो होता क्या है पॉलिनेशन में, पॉलिनेशन एक ऐसा मेथड है जहां पे जो पॉलन ग्रेन्स होते हैं वो एंथर, एंथर क्या है, एंथर फ्लावर का एक मेल पार्ट है। तो एंथर से पॉलन ग्रेन्स को उठाया जाएगा और उठाने के बाद में ट्रांसफर कहाँ पे किया जाएगा, फ्लावर के फीमेल पार्ट के ऊपर, जिसको हम लोग स्टिग्मा बोलते हैं। तो मतलब फ्लावर का जो एक मेल पार्ट है, इसको देखो, फ्लावर का जो एक मेल पार्ट आपको देखने को मिल जाएगा। जैसे ये पहला स्टेप ये हो गया यहाँ पर पॉलन, दूसरा हो गया स्टिग्मा और तीसरा हो गया एंथर। मतलब ये वाला जो हिस्सा है ये क्या कहलाएगा, ये कहलाएगा एंथर। यहाँ पे लिख देता हूँ ए। दूसरा ये है पी पॉलन, तीसरा ये क्या है स्टिग्मा। तो यहाँ पे क्या होगा, देखो चाहे वो बैट हुआ, चमगादड़ हुआ या मधुमक्खी हुई या कुछ भी हुआ, तो वो क्या करेगा इस वाले प्लांट से, इस प्लांट में ये क्या है, एंथर। एंथर क्या है मैंने आपको बताया एक मेल पार्ट है, और इधर ये मैंने आपको बताया कि जो स्टिग्मा है वो एक फीमेल पार्ट है। तो होगा क्या, इधर मेल पार्ट से पॉलन को उठाया जाएगा, ये मधुमक्खी बैट कोई भी उठा सकता है, पॉलन को उठाएगा और पॉलन को उठाने के बाद में स्टिग्मा के ऊपर गिरा देगा, ठीक है ना। इसकी वजह से यहाँ पर क्या होगा, एक फर्टिलाइजेशन होगा, इसी को हम लोग पॉलिनेशन बोलते हैं। लेकिन जो आप लोग पिक्चर देख पा रहे हो ना, ये बेसिकली क्रॉस पॉलिनेशन का है। यहाँ पे क्रॉस पॉलिनेशन क्या किया जा रहा है, क्रॉस पॉलिनेशन मतलब यह है कि एक फ्लावर और दो फ्लावर, ये आपको दो फ्लावर के बीच में क्रॉस पॉलिनेशन देखने को मिल रहा है, लेकिन दोनों फ्लावर यहाँ पे अलग अलग हैं, आपको देखने को मिल जाता है, ठीक है ना। और इसी प्रकार से होता है एक सेल्फ पॉलिनेशन। सेल्फ पॉलिनेशन में क्या होता है, एक ही प्लांट के अंदर क्या होता है, एक ही प्लांट के अंदर इधर एंथर से पॉलन को उठाया और इधर स्टिग्मा पे गिरा दिया, तो यहाँ पर फर्टिलाइजेशन हो जाता है। तो इसी को हम लोग बोलते हैं सेल्फ पॉलिनेशन। तो ये दो प्रकार के पॉलिनेशन आपको देखने को मिलते हैं। पॉलिनेशन मैंने आपको समझा दिया, ठीक है ना। अब आगे आते हैं। अब यहाँ पे बात क्या की गई है, किसके बारे में, आ, ये बात की गई है हर्माफ्रोडाइट्स के बारे में। अब यहाँ पे बोला गया ये जो फ्लावर है बेसिकली, मतलब यहाँ पे इस फ्रूट का जो फ्लावर है वो हर्माफ्रोडाइट है और इसमें यहाँ पर पॉलिनेटर्स की रिक्वायरमेंट नहीं होती है। अब समझते हैं इसका मतलब क्या है। देखो यहाँ पे बोला गया जो इसका फूल है ना, इस जो ड्रैगन फ्रूट का जो आपको फ्लावर देखने को मिलेगा ये बेसिकली हर्माफ्रोडाइट है, ठीक बात है। ये हर्माफ्रोडाइट मतलब ये होता है कि एक ऐसा flower, same flower male and female organs के साथ में, मतलब एक ऐसा फ्लावर जिसमें मेल और फीमेल ऑर्गन्स दोनों देखने को मिलते हैं, उसको हम लोग बोलते हैं हर्माफ्रोडाइट। नोट डाउन कर लेना।
लेकिन ये एक ऐसा फ्लावर है जो कि रात में ओपन होता है, ठीक है ना। और ये लोग विश्वास करते हैं नॉक्टर्नल पॉलिनेटर्स के ऊपर। नॉक्टर्नल मतलब जो कि रात में जागते हैं, जैसे चमगादड़ हो गया, मॉथ हो गया, ठीक है ना। ये रात में जागने वाले आपको देखने को मिलेंगे, ये आपको नॉक्टर्नल पॉलिनेटर्स देखने को मिलते हैं। तो ये जो रात में फूल खुलता है तो ये जो बैट और मॉथ है ये बेसिकली फर्टिलाइजेशन करते हैं, ठीक है ना। आपको ध्यान रखना है ये फर्टिलाइजेशन यहाँ पे करवाते हैं। तो आप लोग का क्वेश्चन यहाँ पर यह होगा कि ये जो हर्माफ्रोडाइट है ये एक ही फ्लावर है, एक फ्लावर के अंदर मेल और फीमेल पार्ट दोनों है, उसको हम हर्माफ्रोडाइट बोलते हैं, ठीक है। तो ये सेल्फ पॉलिनेशन भी तो कर सकता है ना, खुद प्लांट के अंदर भी पॉलिनेशन भी तो किया जा सकता है ना, ये बात भी सही है। लेकिन आपको ध्यान रखना है कि एक चीज़ गूगल पर मेंशन की गई है, वो यह है सेल्फ फर्टिलाइजेशन जो है will not produce fruit in some species. तो कुछ प्रजातियों के अंदर अगर सेल्फ पॉलिनाइजेशन किया जाएगा या फिर सेल्फ पॉलिनेशन किया जाएगा तो इससे यहाँ पे हो सकता है कि उसका, उस फ्लावर से जो फल है वो ना निकल पाए, ठीक है ना, वो बेसिकली फ्रूट को, फल को प्रोड्यूस ना कर पाए। इसी वजह से यहाँ पर ये वाला स्टेटमेंट भी आपको थोड़ा सा रॉन्ग देखने को मिलेगा। इस वजह से तीनों के तीनों स्टेटमेंट करेक्ट बिल्कुल भी नहीं है। I hope आप लोगों ने समझ लिया है। क्यों? क्योंकि यहाँ पे बोला गया ये हर्माफ्रोडाइट है, इनको किसी भी पॉलिनेटर्स की जरूरत नहीं है। ऐसा नहीं है, ये फ्लावर हर्माफ्रोडाइट तो है, रात में ओपन होता है, इनको रात में नॉक्टर्नल पॉलिनेटर्स की जरूरत पड़ती है, यानी कि जो रात में चमगादड़ हो गया या फिर आप कह सकते हो मॉथ हो गया, इनकी जरूरत पड़ती है ताकि ये जो है इसके अंदर फर्टिलाइजेशन कर सकें, ठीक है ना। ये आप लोग को ध्यान में रखना है। I hope आपने इसको काफ़ी अच्छे से समझ लिया है। तो बेसिकली यहाँ पर इनको रिक्वायरमेंट पड़ती है पॉलिनेटर्स की, तो इस वजह से तीसरा स्टेटमेंट भी इनकरेक्ट है और आपका none of the above answer हो जाएगा। तो एक ट्रिकी सा क्वेश्चन था, ये थोड़ा सा ज़्यादा टिपिकल हो जाता है, लेकिन यहाँ पे काफ़ी कुछ सीखने को मिलता है, ठीक है ना। तो ड्रैगन फ्रूट को लेकर चर्चा हो चुकी है। अब ड्रैगन फ्रूट के बारे में कुछ और स्टैटिक सी इन्फॉर्मेशन मैं आपको दे देता हूँ, क्योंकि करंट अफेयर में ये था। देखो, जो ये ड्रैगन फ्रूट है ज़्यादातर प्रोड्यूस किया जाता है वियतनाम के अंदर में, और ये मदद करता है वियतनाम की इकोनॉमी को बूस्ट करने में। प्लस अगर हम लोग बात करें मिजोरम, मिजोरम यहाँ पे इंडिया के अंदर एक ऐसा स्टेट देखने को मिलेगा जहाँ पर ड्रैगन फ्रूट को लेकर कल्टीवेशन बहुत ज़्यादा होता है। रेड और पिंक कलर की वैरायटीज इसकी देखने को मिलती है, बहुत महंगा मिलता है, चार सौ रुपये पर केजी के आसपास यहाँ पर ड्रैगन फ्रूट मिलता है। बाकी मैंने आपको बताया ये हर एक सॉइल के अंदर उगाया जा सकता है, अगर कोई एसिडिक सॉइल हो तो ज़्यादा बेहतर रहेगा। फीचर्स की बात करें तो हर्माफ्रोडाइट प्लांट है, ये भी हम लोगों ने डिस्कस कर लिया है ऑलरेडी। नेचर के अंदर यहाँ पे आपको इस प्रकार से फ्लावर ये देखने को मिलता है जिसके अंदर मेल फीमेल ऑर्गन्स हैं, रात में ये ओपन होता है। प्लस यहाँ पे मैंने आपको बताया इस प्लांट के बहुत सारे न्यूट्रास्यूटिकल प्रॉपर्टीज हैं, मतलब कि दवाइयों के तौर पर बहुत अच्छी तरीके से इसका यूज़ किया जा सकता है। इसके अंदर विटामिन्स मिनरल्स बहुत सारे पाए जाते हैं। प्लस यहाँ पे डायबिटिक पेशेंट्स के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट माना जाता है क्योंकि कैलोरीज इसके अंदर बहुत कम है, न्यूट्रिएंट्स बहुत ज़्यादा है, आयरन कैल्शियम पोटेशियम जिंक बहुत ज़्यादा है, तो इसकी वजह से लोग इसको प्रेफर ज़्यादा करते हैं।
I hope आप लोगों ने इसको समझा। दो एमसीक्यू सॉल्व करने में हालत ख़राब हो गई है, लेकिन आप कह सकते हो कि जो क्वालिटी है वो मैटर करती है। और आप लोग खुद यूपीएससी के प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर्स देखोगे तो आपको ये चीज़ें मैच होती हुई नजर आएंगी। चलो आगे आते हैं। अब फिलहाल हम देखते हैं क्या यूपीएससी ने कोई ऐसा क्वेश्चन पूछा है। तो इनफैक्ट 2022 के अंदर ही क्वेश्चन पूछा गया था। अभी तो हमने ड्रैगन फ्रूट को लेकर चर्चा की है, 2022 में गुच्ची को लेकर क्वेश्चन पूछा था, आपको याद होगा। With reference to the Guchhi sometimes mention in the news, आपको बताना है कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट है। अब जैसा दिमाग यहाँ पे लगा है ना, वैसा ही दिमाग आपको उस समय यहाँ पे लगाना था जो भी 2022 के अंदर prelims को देकर आए हैं। जैसे यहाँ पर मेंशन किया गया गुच्ची एक फंगस है, पहला स्टेटमेंट ये बोलता है। दूसरा स्टेटमेंट ये ग्रो होता है हिमालयन फॉरेस्ट एरियाज के अंदर। तीसरा स्टेटमेंट इसको कमर्शियली कल्टीवेट किया जाता है Himalayan foothills of north eastern India के अंदर। बताओ सर कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट है, वन थ्री या फिर वन एंड टू ओनली या फिर टू एंड थ्री। तो इसका करेक्ट आंसर है सी, वन एंड टू। ये जो है गुच्ची है, बेसिकली यहाँ पर एक फंगस आपको देखने को मिलता है। अभी मैं आपको बताता हूँ। अब यहाँ पे फंगस के लिए कैसे दिमाग लगाया, देखो स्टेटमेंट वन इसलिए करेक्ट है क्योंकि बेसिकली ये जो मशरूम की स्पीशी है, गुच्ची क्या है, मशरूम की स्पीशी है। ये चर्चा में इसलिए थी क्योंकि इसको 2021 में जीआई टैग दिया गया था, इस वजह से चर्चा में थी। तो मशरूम की एक स्पीशी है और कौन सी फैमिली से बिलोंग करती है, मतलब मशरूम की एक स्पीशी है फंगस की, फंगस की एक मशरूम स्पीशी है और ये कौन सी फैमिली को बिलोंग करती है वो सारी बातें यहाँ पर मेंशन की गई है। तो आपको बिल्कुल सिमिलर दिमाग लगाना था जैसा अभी आप लोगों ने थोड़ी देर पहले लगाया है, ठीक है ना। तो इसी वजह से कह रहा हूँ जो पैटर्न है वो बिल्कुल prelims पैटर्न बेस्ड आपको ये क्वेश्चंस देखने को मिलते हैं। अब यहाँ पे देखो ये स्टेटमेंट तो इसका सही हो गया पहला वाला। दूसरा स्टेटमेंट ये हिमालयन रीजन के अंदर ही पाया जाता है, तो आप कह सकते हो ये जो स्टेटमेंट है सेकंड वाला ये भी करेक्ट है। इसको ज्योग्राफिकल इंडिकेशन दिया गया था क्योंकि यहाँ पे एक बहुत ही महंगा मशरूम है पूरे दुनिया के अंदर और ये जम्मू एंड कश्मीर वाले जो दोदा डिस्ट्रिक्ट है उसके अंदर पाया जाता है, यानी हिमालयन वाले रीजन के अंदर पाया जाता है। तो first and second statement correct था। दूसरा जो तीसरा स्टेटमेंट है वो यहाँ पर इसका रॉन्ग था, इसी वजह से फर्स्ट एंड सेकंड जो है इसका करेक्ट आंसर हो जाता है, ठीक है ना। तो I hope आप लोगों को अब समझ में आ रहा होगा वीडियो का कितना इंपॉर्टेंस हो सकता है। आप अगर अच्छे से चीज़ों को फॉलो कर रहे हो, अपने पास में चीज़ों को रख रहे हो, पीडीएफ को डाउनलोड करके अपने पास में रख रहे हो, चीज़ों को रिवाइज कर रहे हो, क्वेश्चन को सॉल्व करने की कोशिश कर रहे हो, तो डेफिनेटली आपको prelims में बहुत ही ज़्यादा एक अल्टीमेट लेवल की मदद मिलने वाली है जो कि किसी को नहीं मिलेगी। क्योंकि मैंने बहुत कोशिश करी है, मैं भी यहाँ पे बहुत मुश्किल से इन क्वेश्चंस को लेकर आ पा रहा हूँ। तो कोशिश करो कि आप लोग सॉल्व करो, अपने पास में चीज़ों को नोट डाउन करके रखो जो भी नहीं आ रहा है। अगर हम लोग डेली पाँच छः क्वेश्चन भी सॉल्व कर रहे हैं तो आप कह सकते हो साल भर में हम लोग 2000 के आसपास क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। एक मॉक टेस्ट में आपको 100 क्वेश्चन लगाने होते हैं, मतलब आप साल भर में 20 मॉक टेस्ट सॉल्व कर लोगे, जो कि अपने आप में बहुत बड़ी बात है। और सारे के सारे क्वेश्चंस कौन से बेस्ड हैं, करंट अफेयर बेस्ड हैं, जहां से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। बाकी स्टैटिक की तैयारी आप कर ही रहे होंगे I hope.
ठीक है ना। चलो आते हैं अगले क्वेश्चन पर। यहाँ पे चर्चा की जा रही है consider the following statements in the context of information technology act 2000। IT act 2000 के संबंध में दो स्टेटमेंट दिए गए, बहुत जबरदस्त आर्टिकल है ये, तो आप लोग डेफिनेटली सॉल्व कर सकते हो, छोटा सा लॉजिक लगाना है, ठीक है ना। चलो दो स्टेटमेंट कौन से दिए गए। पहला स्टेटमेंट, पहला स्टेटमेंट ये बोलता है कि मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स एक इंपॉर्टेंट अथॉरिटी है, सोल अथॉरिटी है, जो कि ऑर्डर इशू करती है किसी भी कंटेंट को सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म से रिमूव करने के लिए। दूसरा स्टेटमेंट IT के संबंध में यह बोला जाता है सेक्शन 66 ए जो है IT act का, इसको इस्तेमाल किया जाता है सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म से कंटेंट को रिमूव करने के लिए। तो क्या दोनों स्टेटमेंट हमारे IT act से संबंध में है? आपको अच्छे से देखना है, फिर उसके बाद में क्वेश्चन को पढ़ना है, बताना यह है कि इनमें से कौन सा स्टेटमेंट है जो कि not correct है, कौन सा स्टेटमेंट है जो कि not correct है, यानी कि कौन सा स्टेटमेंट गलत है इन दोनों में से आप लोगों को नीचे comment सेक्शन बताना है। ऑप्शन ए बोलता है one only, option B two only, option C both one and two, या फिर ऑप्शन डी आप कह सकते हो ना वन ना टू। तो इस आर्टिकल को कवर किया गया था इंडियन एक्सप्रेस के थ्रू एक्सप्लेनर सेक्शन पर। इनफैक्ट मैंने कल के मॉर्निंग के द हिंदू के वीडियो के अंदर आपको ये अच्छे से समझाया है, पूरा एडिटोरियल कवर करवाया था कि ट्विटर अभी सरकार के अगेंस्ट में कर्नाटका हाई कोर्ट पहुंचा। कर्नाटका हाई कोर्ट में पहुंचने के बाद में ट्विटर ने इस IT act को चैलेंज कर दिया है, इसी वजह से ये चर्चा में था, इसी वजह से आपसे क्वेश्चन बना है। तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो सकता है? इसका करेक्ट आंसर होगा सी, बोथ वन एंड टू, दोनों ही यहाँ पे करेक्ट हैं। तो IT act के संबंध में जो दोनों स्टेटमेंट्स है दोनों ही आपको यहाँ पे करेक्ट देखने को मिलेंगे, ठीक है ना। तो अब यहाँ पे समझते हैं, सॉरी दोनों ही इनकरेक्ट है, मैं भी यहाँ पे कंफ्यूज हो गया, not correct के बारे में पूछा गया, दोनों ही यहाँ पर गलत हैं। अब इसको समझते हैं कि दोनों कैसे गलत है, इसको डिकोड करते हैं। तो आप लोग यहाँ पे कंफ्यूज मत होना, मैं तो यहाँ पे कंफ्यूज हो गया। चलो पहला यहाँ पे स्टेटमेंट देखते हैं। यहाँ पे क्या बोला गया है, मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स एक अथॉरिटी है इस IT act के तहत जो कि सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म से कंटेंट को रिमूव करने का ऑर्डर देती है। लेकिन ये गलत है। गलत क्यों है? क्योंकि ये मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर नहीं है, ये है ministry of electronics and information technology. तो ministry of electronics and information technology के पास में ये पावर है, ना कि मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स के पास में। तो इसी वजह से पहला स्टेटमेंट तो इनकरेक्ट हो गया, not correct हो गया। दूसरा स्टेटमेंट, सेक्शन 66 ए जो है IT act का, इसका यूज किया जाता है ताकि सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म से कंटेंट को रिमूव किया जाए। सही बात है? नहीं। क्यों? क्योंकि आप लोगों को पता होगा सेक्शन 66 ए जो है इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी एक्ट 2000 का, इसको सुप्रीम कोर्ट ऑलरेडी यहाँ पे आप कह सकते हो रिपील कर चुका है, इसका निरस्त कर चुका है।
इसको अनकॉन्स्टिट्यूशनल करार कर चुका है, असंवैधानिक बोल चुका है। आपको पता होगा Shreya Singhal versus Union of India 2015 का केस हुआ था, जहां पे सुप्रीम कोर्ट ने section 66 A of the Information Technology Act 2000 को स्ट्रक डाउन कर दिया था, अनकॉन्स्टिट्यूशनल का करार दे दिया था। बोला यह गया कि कहीं ना कहीं यहाँ पर ये जो एक्ट है ये लोगों का जो फ्रीडम ऑफ स्पीच है, जो कि एक फंडामेंटल राइट है article 19 clause 1 sub clause A के अंदर में, वो वॉयलेट करता है, उसका हनन करता है। क्योंकि हो क्या रहा था यहाँ पे, अगर कोई भी व्यक्ति सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पे कोई इस प्रकार से कंटेंट दे रहा था तो यहाँ पे उसके ऊपर एक्शन लिया जा रहा था सेक्शन 66 ए का इस्तेमाल करके। तो सुप्रीम कोर्ट ने 2015 में इस एक्ट को ही ख़त्म कर दिया है। तो ख़त्म कर दिया तो यहाँ पे कोई मतलब होता ही नहीं है। तो I hope आप लोग समझ गए होंगे इस इस बात का। यहाँ पे आप कह सकते हो कि दूसरा स्टेटमेंट जो है वो भी आपको इनकरेक्ट देखने को मिलेगा, क्योंकि जो सेक्शन 68, 66 है हमारे इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी एक्ट का, वो बेसिकली यहाँ पे बोलता है एक पनिशेबल ऑफेंस है जब कोई व्यक्ति कोई एक गलत इन्फॉर्मेशन, एक ऑफेंसिव इन्फॉर्मेशन को एक कम्युनिकेशन डिवाइस के मामले से या कंप्यूटर रिसोर्स के मामले से कहीं पर भेजता है या कहीं पर पोस्ट करता है तो वह एक पनिशेबल ऑफेंस है। वो बात करता है सेक्शन 66 ए। लेकिन यहाँ पे कहानी कुछ और ही है। यहाँ पे बोला जा रहा है सोशल मीडिया से जो कंटेंट है उसको रिमूव करने की, तो इसी वजह से यहाँ पर दूसरा स्टेटमेंट भी हमारा रॉन्ग हो जाता है, ठीक है ना। I hope आप लोगों ने यहाँ पे इसको काफ़ी अच्छे समझ लिया है। द हिंदू के अंदर डिटेल से मैंने ये वाला आर्टिकल कवर किया था, आपको याद आ रहा होगा। तो इसके अंदर कौन सा करेक्ट आंसर हो गया? बोथ वन एंड टू दोनों ही यहाँ पर सही नहीं है, दोनों ही यहाँ पे करेक्ट नहीं है। क्लियर हो गया। बाकी आप लोग ये आर्टिकल देख सकते हो, ये आर्टिकल यहाँ पे कवर किया गया था। आगे आते हैं अगले आर्टिकल की तरफ। ये भी यहाँ पर एक और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन बन जाता है, ये ज्योग्राफी के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट बन जाता है। यहाँ पे चर्चा की गई है consider the following statements regarding derecho. Derecho के संबंध में यहाँ पर दो स्टेटमेंट्स दिए गए हैं, बताना यह है कि कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट है। यहाँ पे करेक्ट पूछा गया है, ठीक है। अब correct not correct, correct not correct पढ़ पढ़ के ना आपकी दिमाग इसी में सेट हो जाएगा कि हाँ यार ये क्वेश्चन क्या है। अब देखो डेरोको के बारे में भी मैंने कल के द हिंदू के वीडियो के अंदर मॉर्निंग में समझाया है। डेरोको को लेकर क्या हुआ है, चर्चा हुई है। डेरोको की वजह से यूएस के अंदर, अमेरिका में जो आसमान है वो हरा हरा हो चुका है। डेरोको बेसिकली एक स्टॉर्म है, एक आंधी है, जिसकी वजह से अमेरिका में जो आसमान है वो हरा हो गया। कुछ इस प्रकार से आपको ये सीन देखने को मिल जाएगा, ठीक है ना। ये आपको कुछ सीन देखने को मिल रहे हैं डेरोको में, इस प्रकार से आसमान हरा हरा देखने को मिल रहा है। इसी वजह से यहाँ पर ये काफ़ी चर्चा में था। चलो अब यहाँ पे डिस्कस करते हैं इस पूरे क्वेश्चन को। तो डेरोको के लेकर दो स्टेटमेंट दिए गए हैं। पहला स्टेटमेंट, डेरोको एक कोल्ड वेदर फेनोमेना है। दूसरा स्टेटमेंट, डेरोको एक स्ट्रेट लाइन विंड स्टॉर्म है जो कि यहाँ पे आसमान को हरा कर देती है।
जब मतलब जो कि आसमान को एक हरा कर देती है, क्योंकि यहाँ पर कुछ लाइट्स हैं जो कि इंटरेक्ट करती हैं पानी से, जो कि ये स्टॉर्म पानी को होल्ड किया हुआ होता है। अभी मैं आपको समझाऊंगा, don't worry, परेशान होने की जरूरत नहीं है। तो इसमें से कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट है, तो इसका आंसर आपको देखने को मिलेगा टू ओनली, दूसरा स्टेटमेंट ही करेक्ट है। अगर आप लोग देख पा रहे हो डेरोको को लेकर चर्चा की है कि डेरोको के अंदर यहाँ पे क्या हो रहा है, इसका रिजल्ट, इसका रिजल्ट यह है कि आसमान हरा हो रहा है। तो ये स्टेटमेंट आपको वैसे भी सही लग रहा है, तो आप सेकंड वाले को करेक्ट कर सकते थे, लेकिन अभी इसके बारे में कोई ज़्यादा पक्की इन्फॉर्मेशन नहीं है, तो इसके लिए आपको डेरोको के बारे में पढ़ना होगा। अभी मैं इसके बारे में थोड़ी सी और क्लियरनेस आपको देता हूँ, डेरोको आखिरकार क्या होता है। तो डेरोको यहाँ पे आप देखने को मिलेगा एक वाइड स्प्रेड, एक बहुत बड़ा सा एक विंड स्टॉर्म, एक आंधी, एक तूफान आप लोग कह सकते हो, ठीक है ना। अब होता क्या है, इस डेरोको की वजह से आसमान जो है वो हरा हो जाता है। उसके पीछे का कारण वो भी अभी समझेंगे, रुक जाओ। जो डेरोको वर्ड है, जो नाम है ना, ये स्पेनिश वर्ड से आया है ला डेरेका से, जिसका मतलब होता है स्ट्रेट। यानी ये जो तूफान है ये ट्रैवल करता है बिल्कुल स्ट्रेट में। देखो आपने टोर्नेडो को देखा होगा, टोर्नेडो कैसा होता है, जो तूफान होता है जनरली इस प्रकार से गोल गोल घूमते हैं, लेकिन डेरोको के अंदर कोई भी ऐसा रोटेशन नहीं देखने को मिलेगा, कोई भी रोटेशन नहीं होता। ये बेसिकली स्ट्रेट लाइन स्टॉर्म होता है, सीधा सीधा यहाँ पर ये आंधी चलती है। और ये स्ट्रेट लाइन के साथ साथ में आप कह सकते हो हंड्रेड्स ऑफ माइल्स तक के एरिया को कवर करती है, एक बहुत बड़े एरिया को कवर करती है, ठीक है। फिर यहाँ पे आप देख पाओगे ये जो डेरोको है ये है एक वार्म वेदर फेनोमेना, ये आपको जून जुलाई के बीच में देखने को मिलता है। लेकिन यहाँ पे क्वेश्चन में क्या पूछा गया है, क्वेश्चन में क्या बोला गया है, ये बोला गया है ये एक कोल्ड वेदर फेनोमेना है, लेकिन ऐसा तो नहीं है। अभी हमने पढ़ा ये वार्म वेदर फेनोमेना है जो कि जून जुलाई के बीच में देखने को मिलता है। इस वजह से पहला स्टेटमेंट हमारा गलत हो जाता है, ठीक है ना। I hope आपने यहाँ पर इसको समझा होगा। अब बात करते हैं कि इसमें आसमान इतना हरा क्यों हुआ, इसके पीछे का कारण क्या है। What makes sky green amid derecho. देखो होता है क्या है, जो ये थंडरस्टॉर्म है, ये जो आंधी है, इससे आसमान इतना हरा हो जाता है, इसके पीछे का रीजन है, देखो बड़े बड़े रेन ड्रॉप्स देखने को मिलेंगे, बारिश होगी, ठीक है, बारिश होगी और क्या होगा, जो ब्लू वेवलेंथ होती है, ब्लू कलर जो होता है, वो ब्लू कलर बेसिकली आप कह सकते हो एक प्राइमरी कलर होता है। जब हम लोग प्राइमरी कलर की बात करते हैं तो आपको तीन प्रकार के प्राइमरी कलर्स देखने को मिलते हैं, ब्लू, रेड और येलो, ये तीन प्राइमरी कलर्स होते हैं। तो होता क्या है, जो ब्लू कलर होता है वो ब्लू कलर इस आंधी को चीरता हुआ, इस आंधी वाले जो ये यहाँ पे क्लाउड्स बने हुए, जो बादल बने हुए हैं जो कि आसमान में दिख रहे हैं, इन बादलों को चीरता हुआ जो ये ब्लू कलर है वो पहुंच जाता है ऊपर। और यहाँ पे क्या हो रहा है, सन की लाइट्स पड़ रही हैं, सन की रेज पड़ रही हैं, सन की जो रोशनी है वो आपको येलो कलर की, रेड कलर की देखने को मिलती है दोपहर के टाइम में, ठीक है ना, या फिर शाम के टाइम पर जो सन है वो भी आपको थोड़ा सा इसी प्रकार से देखने को मिलेगा। तो ब्लू कलर और येलो कलर आपस में मिलता है तो आप देखोगे ग्रीन कलर को प्रोड्यूस करता है। तो ब्लू कलर येलो से मिल रहा है, that is why यहाँ पे ग्रीन कलर का प्रोडक्शन हो रहा है और यहाँ पे जो आसमान है वो स्काई ग्रीन कलर का नज़र आता है।
तो ब्लू ये कंबाइन हो जाता है रेड येलो कलर से जो कि सूर्य से निकल रहा है, ठीक है ना। तो इसी वजह से यहाँ पर जो ग्रीन कलर है वो प्रोड्यूस होता है। I hope आप लोगों ने यहाँ पर इसको समझ लिया है। तो यहाँ पे भी चर्चा की गई है कि हाँ बिल्कुल ग्रीन स्काई एक देखने को मिलता है। तो यानी कि डेरेको के अंदर डेरेको एक स्ट्रेट लाइन विंड स्टॉर्म है, बिल्कुल सही बात है, और इसकी वजह से यहाँ पर ग्रीन स्काई हो जाता है, ये भी बिल्कुल सही बात है। तो इसका करेक्ट आंसर आपको सेकंड देखने को मिल जाता है। I hope आप लोगों ने यहाँ पर इसको काफ़ी अच्छे से समझ लिया है। आगे आते हैं अगले आर्टिकल पर। आज का वीडियो थोड़ा सा लेंदी हो गया है, लेकिन कोई बात नहीं, डिटेल से एमसीक्यू समझ में आ रहे हैं, वो चीज़ें हमारे लिए मैटर करती हैं। ये वाला क्वेश्चन देखो, यहाँ पे परिमन के बारे में चर्चा की गई है। तो परिमन एक पोर्टल है जिसको रिसेंटली लॉन्च किया गया है। ये किस चीज़ से रिलेटेड है आप लोग को यहाँ पे बताना है। माइनिंग, डिजिस्टैक, लोकल प्लानिंग या सेकेंडरी एजुकेशन। ये आपको पीआईबी का आर्टिकल देखने को मिलेगा। चर्चा में इसलिए है क्योंकि परिमन को अभी यहाँ पे पब्लिक के अंदर अवेलेबल करवा दिया गया है। तो बेसिकली ये बिल्कुल एक वेबसाइट है जिसको लॉन्च किया गया है, ये रिलेटेड है लोकल प्लानिंग से। तो इसका जो सी है वो यहाँ पे एक करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है ना। तो अब इसको समझते हैं। चर्चा में इसलिए है क्योंकि परिमन जो एक जियो पोर्टल है एनसीआर का, नेशनल कैपिटल रीजन का, ये अभी पब्लिकली अवेलेबल करवा दिया गया है। तो geo portal of NCR known as Pariman, ये इसको लॉन्च अगस्त 2021 में पिछले साल कर दिया गया था, लेकिन अब इसको यहाँ पे ओपन कर दिया गया है पब्लिक के लिए। अब ये परिमन में होगा क्या, ध्यान रखना। तो परिमन बेसिकली किस चीज़ से संबंधित है, लोकल प्लानिंग से। परिमन की फुल फॉर्म है portal for analytical regional information and mapping of NCR, national capital region की बात हो रही है। अब यहाँ पे आप कह सकते हो ये जो परिमन है इसको डेवलप किया गया है नेशनल इंफॉर्मेटिक्स सेंटर के थ्रू। इसका काम क्या है, तो इसके अंदर बहुत सारा, इस पोर्टल पर, इस वेबसाइट पर आपको बहुत सारा डेटा देखने को मिलेगा जो कि ऑथेंटिक सोर्स से लिया गया होगा। डेटा के अंदर कुछ बेस मैप होंगे, सैटेलाइट की इमेजेस होंगी, ठीक है, ये सारी चीज़ें होंगी। उसके बाद उस पूरे एरिया का जो मैप होगा वो प्रेजेंट होगा। प्लस यहाँ पे एडमिनिस्ट्रेटिव यूनिट, जो स्टेट बाउंड्रीज कहाँ कहाँ पर है, विलेज बाउंड्रीज कहाँ कहाँ पर है, वो सारी चीज़ें उसके अंदर प्रेजेंट होगी। रेड, उसके बाद सॉरी रोड, रेल, उसके बाद मेट्रो नेटवर्क हो गया, एजुकेशन, हेल्थ, बैंकिंग, और उसके बाद में post office, power, telecom industry, tourism, river, canal network, और भी बहुत सारा जो डेटा है उस पर्टिकुलर वेबसाइट पर अवेलेबल होगा एनसीआर वाले पोर्शन का, ठीक है ना। तो इसी वजह से यहाँ पर ये चर्चा में है। तो ये सब क्यों किया जा रहा है, ताकि लोकल की हम लोग प्लानिंग कर सके। तो लोकल प्लानिंग के लिए यहाँ पर परिमन पोर्टल को लेकर आया गया। तो परिमन पोर्टल को रिसेंटली लॉन्च किया है लोकल प्लानिंग के रिस्पेक्ट में, इसी वजह से सी एक करेक्ट आंसर हो जाता है। ये एनसीआर वाला रीजन देखने को मिलेगा। ये सारी बात यहाँ पे हो चुकी है। नाउ इसी के साथ करते हैं हम लोग अपने इस लेक्चर को समाप्त। I hope आपने बहुत सारी चीज़ें यहाँ पर जान ली होंगी और मिलते हैं आप लोगों से अगले वीडियो में। आज के लिए bye bye, have a nice day, thank you and जय हिंद।